सिधार्त नगर जुले के बढ़नी बॉर्डर से भारतिय निर्या तक कागजों में अंकित सामान से दिक मात्रा में सामान नेपाल जाकर देश के राजस्व को जम कर चूना लगा रहे हैं यह खुलासा नेपाल के क्रिश्ण नगर जुले में स्थापित भंसार कार्याले में जांस के दौरान पकड़ में आया है मामला यह है कि बढ़नी बॉर्डर से नेपाल में एक ट्रक सैनेटरी का सामान एक्सपोर्टर ने भेजा नेपाली कस्टम के अधिकारियों ने आसंका के चलते जब पूरा सामान अनलोड करके गिनती की तो कागजों में दिखाई गई संक्या से काफी अधिक संक्या में सामान ट्रक में पाया गया इस पर नेपाल के अधिकारियों ने लगबग 12 लाख रुपए कस्टम सुल्क लगाया है बीते कुछ दिन पहले भी एक भारतिय निर्यातक ने इसी तरह गैस चूले की आड़ में भारी संख्या में कपड़े भीजे थे पकड़ने के बाद नेपाल कस्टम विभाग ने एक करोड रुपए से अधिक कस्टम सुल्क लगाया था इस तरह भारतिय निर्यातक लगातार कम सामान कागजों में दिखा कर जी एस्टी वा कस्टम सुल्क की चोरी करके देश के राजस्व को प्रति दिन करोड रुपए का रहे हैं और बॉर्डर पर स्थापित कस्टम कर रहा लाएक के करमचारी ट्रकों को नेपाल में प्रवेश करा रहे हैं सबाल यह है कि राजस्व की चोरी रोकने के लिए हमारे देश के कई विभाग स्थापित हैं इनके रहते इस कारणामे को निर्यातक कैसे अंजाम दे र कि अंड़ा लाम अच्पालत की, यह जो आया था इंडिया से, इसमे जो है सेनीटरी का सामान है, Liberation, Ved Shake baptized, Pen, इसे अरे शामान था। जो उनने घुशना किया था उसमें उसको हमने संका करके आशंका करके हमने उसमें कमोड होने का आशंका किया था। और सब सामान को उतारा और देखा तो उन्होंने वास बेसिन 110 पीस पेडिस्टल 180 पीस और कमोड 30 पीस जो उन्होंने घुषणाई नहीं किया उसका सामान जितना उसने घुषणा किया उससे ज्यादा था ये तो हमने उसको उसको मुल्यांकन किया मुल्यांकन करने के बाद जो हमारे भंसार रायन है उसके अनुसार हमने 200 परशेंट जरीवान लगाया और उसको हमने भंसार जो सुलक है वो ड्यूटी है उसको एसिस किया तो उन्होंने पहले 2,144 नेपली रुपया रिविन्यू देने का गोशना किया था 20 गंटे आरो का पानी शुविदा उपलब्त इंपूटर लैव लाइब्री बाफ्री वाइफाई शुवदा उपलब्त पता एपसी आई के सामने जीटी रोड एटा उत्त परदेश 9,4,1,2,2,8,2,7,5,7 9,4,5,6,2,1,4,0,2,4 उंबई के कुरूला इलाके में बीते शौमबार को रात एक चार मंजला मकान के डहने से महराज गंज जनपत के नौत नवा तहसील छेतर के पांच गाउं के निवासी आठ यूबकों की मौत हो गई और तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए थे जिसके बाद मुखे मं अबम इस्थानिय विधायक ने पीडित परिवारों को दो-दो लाग के चेक वितरत कर सरकार अबम प्रशासन द्वारा अने शहायता वश्य विधाय उपलब्द कराने का आशवाशन दिया चेक वितरत कारिक्रम के बाद इस्थानिय विधायक रिशी ट्रपार्टी ने कहा कि सरकार प्रदेश की जनता के साथ है मुंबई महुई घटना बेहत दर्दनाख है जिसमें गरीब परिवारों के आठ लोगों की मौत हो गई है मुखे मंतरी ने तुरंथ ही घटना का संग्यान लेते हुए दुख व्यक्त किया और पीडित परिवारों को सहायता देने का आश्राशन दिया उसी के तहद आज पीडित परिवारों को दो-दो लाग का चेक वितरत किया गया है एबम घायलों को पचास हजार की धनरासी दी जाएगी इसके साथ ही प्रशासन एबम सरकार द्वारा जो भी संभब हो सकेगा पीडित परिवारों की पूरी मदद की जाएगी गटना गटी और यहां नौतनवावी दानसवा के आठ लों की मृत्ति हो गई उसी किकरम में हम आये थे जैसे ही सूचना हम लोगों को पता चली थी दो दिन पहले तो जो संभव मदद हो सकता था वो हम लोगों ने प्रयास किया था हमने और हमारे सांसन मानिय पंकत चोधर और है पुझी जानकारी दी थी उन्हें आर्थिक साहता की मांग की थी इसका ततकाल उन्होंने कारवाई करते हुए मिर्तकों को दो-दो-लाख रुपैर और जिनको दुर्गटना हुई है और जो जिनको चोट आई है या किसी भी तरह से कोई दिक्कत है उन्हें 50,000 रुप प्रसाजन के तरफ से और मदद मिलने की बात है हमने अभी वहां पर बताया है जो और संभव मदद होगी हम लोग अभी प्रतियत प्रतियक लोगों के घर पर भी जाएंगे और जो अभी से ले के आगे तक पहले परिवार के लोगों के बीच में जानेंगे कि क्या है किसके हा अभी कोई कमाने वाला है या किस तरीके की जो भी होगा सरकार हमारी हर तरह सम्भों मदद आगे दागे मत्वरा थाना छेत्र के गाउं कंचन का पूरा निवासी यूबक कल्लू पुत्र ओम प्रकास मीना को जलासपताल में घायल अवस्था में भरती कराया गया है जलासपताल में घायल यूबक को लेकर पहुंचे पडिजनों का आरोप है कि यूबक कल्लू अपने किसी दोस्त के साथ बाइक से जा रहा था इसी दोरान पीछे से किसी ने गोली मार दी जो यूबक कल्लू की पीठ में जाग हुसी इतना के बाद परीजनों ने घायल कल्लू को उपचार के लिए जिलास्पताल में भरती कराया है जहां डॉक्टरों ने उसका उपचार सुरू कर दिया है वही मामले को लेकर परीजनों ने पुलिस को सूचना दी है पुलिस ने घायल यूबक के परचा बयान लेकर मामले की जाज सुरू कर दी है हालांकि पुलिस के अधिकारी अभी इस बात से इंकार कर रहे हैं कि यूबक गोली लगने से घायल हुआ है सद्धिकारियों का कहना है कि जांच रिपोर्ट आने के बाद ही इस्तती साफ हो सकेगी. सद्धिकारियों का कहना है कि जांच रिपोर्ट आने के बाद ही इस्तती साफ हो सकेगी. प्रदेश के अयोध्या में गरीब बुजर्ग महलाओं में मच्छरदानी बाट कर सपारास्ट्य अध्यक्ष अकलेश यादब जी का दिब्यांग सपानेता पंडित समर्जीत ने ग्रामीड महलाओं के बीच मनाया धूमधाम से जन्मदिन. लड़ू खिलाकर आदर्णिय सपारास्ट्य अध्यक्ष अकलेश भाईया की दीग्र आयू के लिए माताओं बहनों तथा बच्चों से मांगा आसिरवाद. बीकापूर विधानसवा छित्र के पीपरी जलालपूर टोल पलाजा के पास निसाद बस्ती में पंडित समर्जीत ने पहुँचकर ग्रामीड महलाओं तथा बच्चों के बीच में स्टान वित्रड किया तथा असहाय बुजर्ग माताओं को मच्छरों के प्रकोप से बच अपने सपाराश्टी अद्रग जी का जनम दिन मनवाने का काम किया अपने सपाराश्टी के दिरगायू होने के लिए आसिरवाद और कामनाय मांगने का काम किया परेली में तैनाथ हॉम गार्डों ने डियेम से शिकायत की है कि पुलिस अधी छक्यातायात उनको ड्यूटी पर नहीं लगा रहे हैं। हम लोगों ने कोरोना काल से लेकर ने विसम परिस्चतियों में पुलिस की सेवा की है। हम को यतायात पुलिस में आमत करवाने की क्रपा करें। बड़ी शंख्या में हॉम गार्ड ने जुलादिकारी को ग्यापन दिया ड्यूटी लगवाने की मांगी। क्या समस्यारी आप लगवाने को यता कहा जाना ड्यूटी कहा नहीं जाना विस बैठा रखा दो चाल लगा दिया कितना उमर हो गई। और तो क्या लगता है कि मुंसी को लेकर क्या बात इंगा नियुंसी सब्सक्राइब करेंगा था। कैप्टन तारा कुस्पा नर्सिंग कॉलेज एबम रिसर्स सेंटर, डॉक्टर स्याम सिंग शाक्य फान्डेशन द्वारा संचालित, जी एनम नर्सिंग कूर्स पाठे क्रम, योग गिता बारे भी पास, किसी भी संकाय से, निमतम फीस एबम सासन द्वारा छात्रविती की प्रजिकल सेंटर, बस शुबदा एबम होस्टल सुबदा भी उपलब्त, कॉलेज केंटीन की सुबदा भी उपलब्त, अबीज गंटे आरो का पानी शुबदा उपलब्त, इंपूटर लैब, लाइब्रीरी, बाफ्री, वाई-फाई शुबदा उपलब्त, पता, FCI के साम ने जीटी रोड एटा, उत्त प्रदेश, अंपरकुसूत्र, 9, 4, 1, 2, 2, 8, 2, 7, 5, 7, 9, 4, 5, 6, 2, 1, 4, 0, 2, 4 उत्त प्रदेश के एटा कोतवाली नगर छेत्र के महला भागीपूर का है मामला, दरसल संदिक के परिस्तिती में, फांसी के फंदे पर लटका मिला विभाईता का शव घटना की सूचना पर पहुंची, पोलिस ने मृतिका को फांसी के फंदे से बौडी को उतार कर भेजा पोस्ट मार्टम हाउस, मिरतिका का पती चुलाता था ए रिक्षा, पती जब बच्चों को स्कूल से लेने उसी समय पत्नी ने फांसी के फंदे पर लटक कर दी अपनी जान, तीन दिन पूर्व पती पत्नी में हुई थी कुछ कहा सुनी जिससे नाराज पत्नी ने की कैप्तन तारा कुस्बा नर्सिंग कॉलेज एभम रिसर्च सेंटर अक्टर स्यंदु की शांड़ू प्रायोगिक प्रसीचर साक्य सर्जीकल सेंटर, बस शुबदा एबम होस्टल शुबदा भी उपलब्त, कॉलेज केंटीन की शुबदा भी उपलब्त, अबीज गंटे आरो का पानी शुबदा उपलब्त, इंपूटर लेव, लाइबरीरी, बाफ्री, वाईफाई शुबदा उपलब्त, पता एबसी आई के सामने जीटी रोड एटा, उत्त प्रदेश, अंपरकुसूत्र, 9, 4, 1, 2, 2, 8, 2, 7, 5, 7, 9, 4, 5, 6, 2, 1, 4, 0, 2, 4 अयोध्या के रायगंज रेलवे स्टेशन के निकट गुजराती धर्मसाला स्री रगुवीर ट्रस्ट में राम बालक दास की पुनितिती का आयोजन हुआ गुजराती धर्मसाला वस्री रगुवीर ट्रस्ट के अध्यक्षबा गुजराती मंदर के उत्रा अधिकारी बाबु भाई पुर्शोत्तम बागवानी ने बताया कि हमारे गुरु गुजराती मंदर के पूर्व महंत स्री एक हजार आठ राम बालक दास की आतिवी पुणति गुजराती धर्मसाला वस्री रगुवीर ट्रस्ट गुजरात मंदर के उत्रा अधिकारी बाबु भाई प्रशोत्तम बागवानी ने बताया हमारे गुरु महाराज बालक राम दास जी की सात्वी पुणति थी मनाई जा रही है जिसमा योद्या के सभी सादूसंत सम्मिलि प्रशाद इग्रहड किया अज का करेकरम एथा कि हमारे माराज जी की निर्वान तित्य थी और जब से निर्वान तित्य पहले से बंदार तो विश साल से होता है हर साल होता है साल में दो बार तीन बार पूरे अखाडे वर का हनमान गड़ी और जगा से भी सादू इस सरा संपन होता है सब दक्षिना वगेरे दिया जाता है और हम सूरत से मेरा नाम है बाबु भाई यह कंती भाई है हमारे पती जै है और वह वरत भाई वह सब लग और साल 2-3 बार आते हैं यान और बंडारा करते हैं और यह सब करते हैं और यह दर्म साला 98 हमने जब अपनेंग किया तब पहले तो फ्री में चलाते थे गुज्राती लोगों का अब यहां दोनों टाइम खीचडी सब्जी मिलता है आट दिन में एक छोटा सा बंडारा होता है साल में तिन-चार बड़ा बंडारा करते हम और हमारा उद्देश यह के हम यह आवे और यह सब मानों के दर्सन करें यह करें लेकिन हमारे गुरुजी का यह स्थान है गुरु कृपा से सब कर पाते हम कैप्टन तारा कुस्बा नर्सिंग कॉलेज एबम रिसर्च सेंटर डॉक्टर स्याम सिंग शाक्य फान्डेशन द्वारा संचालित जी एनम नर्सिंग कूर्स पाठे क्रम योगिता बारे भी पास किसी भी संकाय से निम्तम फीस एबम सासन द्वारा चात्रविती की शुब प्रायोगिक प्रिसिछर शाक के सर्जीकल सेंटर बस शुबदा एबम होस्टल शुबदा भी उपलबत कॉलेज केंटीन की शुबदा भी उपलबत अबीज गंटे आरो का पानी शुबदा उपलब्त त्म्पूटर लैव लाइब्रेरी बाफ़ी वाई-फाई शुबदा पता FCI के सामने जीटी रोड एटा उत्त प्रदेश अंपर्क सूत्र 9 4 1 2 2 8 2 7 5 7 9 4 5 6 2 1 4 0 2 4